टूटी हुई हड्डियों को वेल्डिंग जैसा मजबूत जोड़ लगा देने वाली औषधि से आज आपको रूबरू करवाने वाला हूँ। प्रकृति कितनी सुंदर है और प्रकृति ने हमें ढेर सारी इतनी औषधियाँ दी है कि हम उनका इस्तेमाल करके हमारे शरीर की भिन्न भिन्न प्रकार की बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। लेकिन कई बार जानकारी के अभाव में हम इनका इस्तेमाल नहीं कर पाते। हमारे आसपास इतनी जड़ी बूटियाँ, इतनी औषधियाँ खड़ी है, लेकिन हमें पता नहीं होता कौन सी जड़ी बूटी, कौन सी औषधि किस बीमारी में काम होती है और इस औषधि का नाम क्या है। तो ऐसी ही औषधि से आज आपको रूबरू करवाने वाला हूँ। ये एक औषधि है, देखिए हमारे आसपास ऐसे ही खड़ी रहती है खरपतवार के रूप में, घास के रूप में। हमारे भी खेतों में देखिए बहुत सारी ऐसी ही उत्पन्न हो जाती है। जब हम खेती करते हैं, फसल लगाते हैं, तो ऐसे ही बिना उगाए ही ये अपने आप ही उत्पन्न हो जाती है खरपतवार के रूप में। तो दोस्तों ये इतनी कमाल की औषधि है, इतनी महत्वपूर्ण हमारे शरीर को फ़ायदे देने वाली औषधि है। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी पहचान बता देता हूँ। देखिए इसके मुलायम छोटे छोटे पत्ते होते हैं, इस प्रकार से फूल होते हैं और इसको मैं उखाड़ के दिखाता हूँ। इस प्रकार से इसकी जड़ होती है और इसका नाम मैं आपको बता देता हूँ। इसको हम स्थानीय भाषा में अलगोजा घास बोलते हैं, अलगोजा घास। और इसको इसको नाम हिंदी में इसको चौलाई बोलते हैं। कुछ स्थानीय लोग इसकी सब्जी बनाकर भी इसका इस्तेमाल करते हैं। इसकी सब्जी बनाते हैं, भाजी बनाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट इसकी सब्जी बनती है और इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है। फाइबर पाने की वजह से ये हमारे पेट के जितने भी रोग हैं, पेट पेप्टिक अल्सर है, गैस्ट्रिक अल्सर है, पेट में सूजन है, आतियों आंतड़ियों में सूजन है, कब्ज़ रहती है। और साथ ही साथ अगर किसी को पाइल्स की दिक्कत है, बवासीर की दिक्कत है, खूनी हो या फिर बादी हो, उसके अंदर ये जो चौलाई घास है बहुत ज़्यादा फ़ायदे करता है। इसमें बवासीर में कैसे लेना, तो जो इसकी पत्तियां होती है, पत्तियों का सवरस आपको निकालना है करीब 20 एम एल की मात्रा। 20 एम एल की सवरस की मात्रा सुबह खाली पेट आपको सेवन करना है और वैसे ही शाम को खाना खाने से एक घंटा पहले आपको इस घास के रस का सेवन करना है। आप देखेंगे एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी खूनी और बादी बवासीर आपके बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और दोस्तों जो सबसे महत्वपूर्ण और मुख्य फ़ायदा इसका आज है जो बताने वाला हूँ वो है टूटी हुई हड्डियों को। जी हाँ दोस्तों, फ्रैक्चर को इतनी मजबूती से जोड़ बना देगा कि आपको कैल्शियम की टेबलेट भी नहीं खानी पड़ेगी। अगर आपको कहीं भी फ्रैक्चर हुआ है, चाहे आपको एक्सीडेंट के दौरान हुआ हो या फिर कहीं से गिरने के दौरान आपको फ्रैक्चर हुआ हो, पहले तो उस हड्डी को आपको सेट करवाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हड्डी अच्छे से सेट नहीं होगी तो अच्छे से जुड़ नहीं पाएगी। तो पहले आपको हड्डी को सेट करवाना पड़ेगा और फिर उसके ऊपर प्लस्तर बंधवाना पड़ेगा। और प्लस्तर लगवाने के बाद आप ये घास को उखाड़ कर अपने घर पर ले आइए ताज़ा ताज़ा, और इसके पत्तियों का रस निकाल लीजिए। पत्तियों का रस निकाल लीजिए। 20 एम एल की मात्रा सुबह रस की निकाल करके और तीन ग्राम मात्रा इसमें काला नमक या सेंधा नमक मिला लीजिए रस के अंदर। बीस एम एल ये चौलाई घास का रस और तीन ग्राम की मात्रा काला नमक या फिर सेंधा नमक इसके अंदर मिला लीजिए और सुबह खाली पेट आप इसको सेवन कर लीजिए। और इसी प्रकार दोपहर को बीस एम एल रस और इसी प्रकार शाम को 20 एम एल रस। दिन में तीन बार आप अगर इसका प्रयोग करते हो तो हफ्ते के अंदर अंदर आपकी जो टूटी हुई हड्डी है उसको जोड़ देगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही कारगर औषधि है। इसका प्रयोग हमने पता नहीं कितनी ही बार किया है और कितने लोगों को स्वस्थ किया है। बहुत ही आपको सिंपल सा घास दिखाई देगा, लेकिन इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। अगर किसी को ये ना मिले, एक बात और बता देता हूँ, अगर किसी को ना मिले तो आप इस कहीं से मंगवा लीजिए। और इसका पाउडर जो पाचांग है, ये देखिए जड़, तना, पत्ते, फल, फूल, जो इसका पाचांग है, इसको अच्छे से साफ करके छाया में सुखा करके इसका बिल्कुल बारीक महीन पाउडर कर लीजिए। बिल्कुल महीन बारीक कपड़ छान करके किसी बोतल में भरकर रख लीजिए। और फिर आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को, दूध के साथ, गाय के दूध के साथ या फिर भैंस के दूध के साथ आपको सुबह शाम इसका सेवन करना है। आपकी हड्डियों को इतनी मजबूती देगा, जो हड्डियाँ भुरने लगी है, कई बार होता क्या है ओल्ड एज में हड्डियाँ भुरने लगती है, तो वो हड्डियाँ नहीं भुरेगी। साथ के साथ हड्डियों के जो रोग है, कैल्शियम की कमी है, जो कार्टिलेज की कमी है, घुटना दर्द करता है, कमर दर्द करता है, मांसपेशियों में खिंचाव आने की वजह से दर्द होता है, सभी प्रकार के जोड़ों के दर्द में भी ये काम करता है। बहुत ही कारगर औषधि है। आप इसका पाउडर बेस भी इस्तेमाल कर सकते हो और आप इसका ताज़ा ताज़ा रस निकाल करके इसका सेवन कर सकते हो, तो आपकी टूटी हुई हड्डियों को तो जोड़ ही देगा, साथ ही साथ आपको जोड़ों के दर्द में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है और नसों के दर्द के लिए भी फ़ायदेमंद है और मांसपेशियों के खिंचाव के लिए, मांसपेशियाँ क्रैम्प हो गई है उनको ठीक करने के लिए भी जो ये अलगोजा घास है, चौलाई घास है, वो बहुत ज़्यादा फ़ायदे करता है। तो दोस्तों इसे आप पहचान लीजिए अच्छे से, जो हमारे आसपास ये औषधि खड़ी होती है और जानकारी के अभाव में हम इसका इस्तेमाल नहीं कर पाते, तरह तरह की मेडिसिन खाते रहते हैं। उसकी जगह अगर आप इस औषधि का इस्तेमाल करके अपने आप को स्वस्थ कर सकते हैं, अपने विभिन्न प्रकार की बीमारियों में इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों ये आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी कर दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।